इंसान के जीवन में खाद्य पदार्थों में से सबसे ज्यादा इस्तेमाल किये जाने वाला खाद्य पदार्थ है धान यानि की चावल देखा जाए तो लोग भोजन के लिए अन्य खाद्य पदार्थों की अपेक्षा चावल पर अधिक निर्भर होते हैं लेकिन कुछ हानी कारक विनाशकारी कीट, कीडे, खास करके BPH या भूरे बुद्के धान की पैदावार को 80% तक चट कर जाती है ये कीट हमारी फसलों के नीचे के भाग में जड़ों की ओर पाए जाते हैं और जड़ों की तनों से रस चूँजते हैं जिसके कारण धान के पौधे सूखते जाते हैं भारी तादात में अंडे देने के कारण इनकी आबाजी तेजी से हमारी फसलों में बढ़ती जाती है क्या है तब तक ये कीट पूरी तरह से खेत में फैल जाते हैं और फसल को काफी हद तक नुकसान पहुचा चुके होते हैं इसको मद्दे नजर रखते हुए My Lifestyle Marketing Company आप सब के लिए लेकर आए हैं जो BPH यानि भूरे बुद्के की रोक थाम के लिए दुनिया का सबसे असरकारी कीट नाशक है फसलों की सुरक्षा के लिए BPH बस्टर धान में होने वाले नुकसान को तुरंत रोकता है और लंबे समय तक उनकी रक्षा करता है इसकी सबसे मजबूत आंटी फीडिंग गती विधी कीट को इतना मजबूर कर देती है कि वो कुछ भी खाने के लायक नहीं रह पाते इसका छिड़काव करते ही कीडों की मांस पेशियों के नियंतरन धीले पड़ जाते हैं और उनके नर्वस सिस्टम पर अटाक करके उन्हें हमेशा के लिए निश्क्रिय कर देते हैं BPH Buster चमतकारी तरीके से कार्य करता है BPH Buster कीटों पर बहु पक्षिय कार्यवाही करता है और इसकी दोहराई गई खुराक से कीट में प्रतिरोधक शमता भी नहीं पनपती जिससे कीट की मृत्यू हो जाती है BPH Buster कीटों पर बहु पक्षिय कार्यवाही करता है और इसकी दोहराई गई खुराक से कीट में प्रतिरोधक शमता भी नहीं पनपती भायो, ट्रांस लामिनार और सिस्टेमाटिक कार्य प्रणाली किसी भी कीट नाशक के अत्यंत महत्वपून गुन होते हैं जो BPH Buster की खासियत है इस प्रभावशाली ट्रांस लामिनार और सिस्टेमाटिक क्रिया से BPH Buster पत्तों के दोनों और एक जैसा असर करता है BPH Buster पत्यों और जड़ों में तुरंत अवशोशित कर लिया जाता है और सबसे खास बाद BPH Buster का प्रयोग करने के तीन घंटे के बाद बारिश होने पर भी इसका असर बना रहता है इसके अलावा एक महत्वपूर्ण गोण ये भी है कि अन्यक किसी भी कीट नाशक की तुलना में BPH Buster के कारे करने का तरीका बिलकुल ही अलग है इसलिए ये अन्यक कीट नाशकों के तत्वों के साथ नेगिटिव क्रिया नहीं करता है BPH Buster एक और्गानिक तत्व है और केमिकल रहित है अधिक समय तक प्रभावी रोक थाम के लिए BPH Buster का प्रयोग BPH या भूरे बुद्के की शुरुवाती अवस्था में ही की जानी चाहिए फसल के आसपास के मौसम के स्थिती और कीट घटनाओं की कमभीरता को देखते हुए 15-20 दिनों के बाद इसे फिर से दोहराए 2 मिली लीटर 1 लीटर पानी में या प्रती एकर 250 मिली लीटर के हिसाब से छिड़काव करें और अपनी फसल की रक्षा करें इंडिया ग्रोब BPH Buster का तुरंत वार लंबा असर ज्यादा फसल BPH Buster